जोड़दार अभिदंदन करो आपके पूरो मंत्री पूरो जैने प्रत्री सम्मानि सत्माल जी इस कारिकरम में अभी अभी भाषन दे करके जिनने अपनी बात कही है आपके अपने सांसा धर्म विर जी के लिए चोड़री धर्म विर जी के लिए अभिदंदन करें और बहन हमारी आज कल तो सीधे जबर जस्त हमारी नेत्री बहन के लिए किरंद कलकल जी डॉक्टर किरंद कलकल जी जोड़ारबन दनकरों किरंद बहन के लिए और आपके अब प्रत्यासी बने थोड़े दिन पहले आपने सर्विस छोड़ी कोई वैसे सर्विस नहीं छोड़ता है लेकिन आज आपने धारा से हट करके मैंने आपसे पूछा सुनिल जी आपने इसके पहले क्या कम कर रहे थे आपने का मैं जेलर था जेलर के बाद आपने सेवा का मार्ग अपना है बच्चे क्या करतें उनने का दोनों सेना में है तो जो आपने खुद के इस अच्छे खासे सर्विस वा का काम छोड़ करके आपके भरोसे से जेलर की बहुत बड़ी नोकरी होती है लेकिन सच्चे अर्थों में गली-गली गाउंगा घुम करके आपका आशिरवाद लेने के लिए पधारे सुनिल सांगमान जी का जोड़दार अविजन्दन करें इस इविधान सभा के प्रभारे राजियंद्र भर्मार जी जहां बैठें राजndra बाइकों ने जोड़ार आज जी का अविदान करें क्या तल्वा भी चल है थी यॉट मत्चा तल वाने चलाएगा तो क्या प्रूद किसन सर्मा जी जोड़ा राव किसन सर्मा जी का भी fire डाक्टर बल्वान सिंग जी आपका भी रहें प्रछी हब ह्यों कि आधान आब खाले하면서 लोका कि नुकरव व्य तो आवाज तो आना चाहिए ना अब आ रहे हैं बहुत अच्छा जोगना ताले मज़ा आपने बिना ये सही बात कम्मुनिकेशन कर दी अच्छी बात है मैं इस अउसर पर मुझूद हमारी जिला पारसत लक्ष्मी देवी जी का भी अविननन करता हूं कहा है जिला पारसत जिलीचे हैं और सिरी आसीजी जी सरपंच आसीजी आपका भी स्वागत अविननन है सरपंच के माद्यम से आप तक का सबका अविननन कर दिया सब अपने अब पुरे मंच के लिए नाम तो भोछ सार है लेकिन मुझे यहां के बाद दो सबा और लेकर के मद्देश की धर्ती पे जाना मैं आया तो मुझे इतना अनदा है सच मानो इस दादरी विदान सबा के गाओं का नाम मैंने पूछा तो इन्ने का मिसरी तो मैंने माखन मिसरी का आनन तो यहीं मिलेगा और कहीं मिल नहीं सकता कितना सुदर सयोग है हमारे आराध्धी 5000 साल पहले जिनके भोग में जिनको भोजन में एक बार बाकी कुछ मिले न मिले लेकिन माखन मिसरी मिल जाए इससे बड़ा प्रसाद क्या हो सकता इससे बड़ा आनंद क्या हो सकता और सुनिल जी आप भी चिंता मत करना में बाबा महाकाल की नगरी भी उज्जेन लेकिन उससे बड़ा एक और काम है भगवान कुष्ण की सिख्षा इस धली भी उज्जेन है मुझे इस बात का आनंद और उज्जेन की वो धर्ती है जया भगवान ने अपने विश्विध्याद धिन काल में कंस को मारने के बाद सिख्षा का क्या महत्व होता है वो सिख्षा के महत्व को स्थापित करने के लिए कोई और दुनिया में कोई व्यक्ति होता तो किसी राज को मारने के बाद वो कुर्सी बेड़ता लेकिन हमारे उस समय के यादव बंदूओं को धन्यवाद जब 11 साल की उमर में भगवान क्रश्ट ने कंस को तो मारा लेकिन सिख्षा का महत्व बताते वे उनको उज्जेन सिख्षा अर्द्यन करने के लिए बेजा यह हमारा उस सम 16 कला, 14 विध्या, 18 पुरान, 4 वैद, सब कुछ अपने जीवन में धारण करके अध्यन करके जीते जी जी जो अपने विध्यारती से जगत गुरु के रूप में उपाधी पाई एसे गोपाल कर्श्ट हमारे लिए वो आनन्द भी है और उसका आनन्द डबल तब हो जाता है जो उनने वहाँ सिख्छा में पाया वो आपके हरियाना के गुरुक छेदर में एसा का एसा ही महाभारत के युद्ध में गीता सब के सामने दे करके उध्या के अंदर एक विध्यारती को जो अपने सिख्छा अध्यन काल में जो ग्यान मिलता है उस तक के रूप में आज भ पाद के लिए हमारी संस्कृति धन्य और यह अपना आनद तब और बढ़ जाता है जिस पाल्टी के हम आते हैं उस पाल्टी के नेता का नाम है सिरीमान नरेंद्र मोदी हमारे लिए आनंद की बात है नरेंद्र मोदी जी जो अपने विराइट जेक्टित्तों के साथ दानमंत्रिक पत्के उसुसोबित करने का उनका तरीका कैसा है यह हमारा आनंद बढ़ाता है एक गरीब परिवार का विक्ति जिसके अपने परिवार में कठनाईया कठनाईया थी लेकिन यह भारती जनता पार्टी है जो गरीब परिवार के विक्ति को उठा करके गुजरा प्रणत्रप जेसे प्रांत में 3-3 बार मुख्य मंत्री बनाती है, यह हमारा सोभाग और उसके बाद दुनिया के सबसवड़े गन्टंत्र में, दुनिया में भारत का इस्थान कितना बड़ा है, इतने बड़े लोगतांत्रिक देश में, एक बारनी, दो बारनी, तीन-तीन ब और प्रदानमंत्री बनाती है हमारी अपनी पॉणती है और देश की जंता है जोरदार अब अपने आपका करके बताईए यह लोग तंकर की सची सबसे लड़ी घटना उधारन है यह सच्पी प्रधानमंत्री जब काम करते हैं और एक-काम उनका एक-एक काम करने का तरीका हमारे लिए भारत की कीर्थी प्रसिद्धी इस आनंद को बढ़ाने वाला है कोई और प्रधान मंत्री थे पहले कांगरेस वाले तो वो क्या करते थे कोई अमेरिका से आए कोई इंग्लेंड से आए कोई कहीं से भी आए उसको कहा जाए कि भा आजमेल दिखाने को कोई और जगे दिखाने अरे यह नरेंज मोर्धी जी है जो हमारे मंजिरों के दर्सन कराते हैं यह हमारा वर्तवान का नेत्रत्व है चिदंब्रंब के मंदिर जहां जहां हमारी विरासते हैं और देने में क्या देते हैं कोई और होते तो पता नहीं क् भूटे भूटे कोई क्या क्या देते मैं भूल भी नहीं सकता हूँ लेकिन दुनिया के अंदर देने के लिए अकर कुछ है तो हमारा तो गौरों और गर्व और बढ़ जाता है पांच हजार साल पहले जो मुखारविन से अठारा अध्याय के रूप में गीता पवित्र गीता जो कर्मवात की प्रिणा होती है दुनिया के जब नेता आते हैं और वो उपहार में उनका संबान करने का मुका आता है तो हमारे यसोशी प्रदान मंद्री पवित्र गीता उनको भेट करते हैं यह हमारे लिए वरतमान के दोर में सबको सिछा भी है कि यह अठारा अध्याय मनुष्य का जन्म नियते जो जन्मा है वो मरेगा लेकिन आने और जाने के क्रम में अगर परमात्माने प्रत्वी होना चाहिए दुनिया की कोई ताकत आपको डराए तो डरने वाला नहीं होना चाहिए और सच्चाई के मार्ग पर जिसे भगवान क्रश्ट ने कहा है कि धर्म के मार्ग पर तो इस धर्म के मार्ग पर चलने की किसी ने सिछा दिये हमें इस बात की खुशी के भगवान राम और भगवान कृष्ट उसी नाते से जाने जाते हैं इसलिए हम लोग कहते हैं बोले भगवान सिप्राम चंद्र महाराज की गोपाल कृष्ट भगवान की जब हम उनकी जैकारा लगाते हैं जब उनकी बात करते हैं तो हमारे विरोधी लोगों के पेट में मरोडे चलते हैं छाती पे सांप लोटता है ये क्यों भगवान की जेकार कर रो ये धर्म की बात क्यों कह रो अरे भाई धर्म की बात भगवान राम ने अच्छा ही सिखाई सच्छा ही सिखाई अरे बनवासियों को गले लगाया गरीब से गरीब आदमी को साथ बिठाया नाविक जो हमारे केवट महराज थे उनके हमारे अपने पाउं पूजने के लिए आगे बड़े हमारे कितने अदर से उनके माध्यम से हम अगर धर्मकी बात करते हैं अगर धर्मकी नहीं करेंगे तो क्या अधर्मकी करेंगे आपके म करिके देविदेवताव का नाम लेन विध्या तर मात्ते हुं हमारे 500 साल का संघर से भगवान राम का योद्या का मंदिर बनने का मेंंदिर। और ऐसे भगवान राम का मंदिर योध्या का बना लेकिन आपको इतने गुर्भागी सालीह नब MY आपने तो भोत अलंगे लगाए ते कोई बात भगवान राम आपको माप करेंगे आओ जरा भगवान के दर्शन कर लो उसमें सम्मिलित हो जाओ अरे पतानी कहां कहां से कौन-कौन लोग सब सामिल हुए नहीं हुए तो यह कांगरेश और उनके साथ वाले एज भी नहीं आए वायोध्या में भगवान राम के प्रति ये भाव और आप वोट मानना होगे अरे अभी तो भाया वो तुमारे पाप धुले मी हैं अब तो ये वोट इसलिए देंगे के क्रश्न कर नईया जमना जी के किनारे बुला रहा है गुला रहा है के नहीं गुला रहा है गोपाल प क्रश्न का समय है अब तो हमारी ओर ताकत बढ़ेगी जब भगवान और इसी के साथ इस पुलेटिन